हेलो फ्रेंड्स, मैं satyam dubey आप सबका फिर से स्वागत करता हूं TET math with concept में। आज के इस चैप्टर में यानी कि आज के इस पार्ट में, चौथे पार्ट में हम लोग फिर से Ratio and Proportion के टॉप टेन क्वेश्चन सीरीज को करने वाले हैं। एंड मैं आपको आगे की जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों कि जैसा कि मैं हर सीरीज के बाद यानी इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक एक्सरसाइज देता हूं। एक्सरसाइज का रूल क्या है कि जो जितना जल्दी अपने सारे पांच क्वेश्चन को, उन पांच क्वेश्चन एक्सरसाइज में आपको दिए जाते हैं, उन पांचों क्वेश्चन को लगा करके मेरे टेलीग्राम चैनल पे उसकी पिक लेके भेजेगा, ठीक है, तो मैं उसे विनर घोषित करता हूं और वो विनर मेरे फेसबुक पे, मेरे व्हाट्सएप पे, आपके telegram group में एंड साथ ही साथ द मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके यूट्यूब पे उस विनर को उसके नाम के साथ पोस्ट किया जाता है, ठीक है। So are you ready for win? तो आप लोग ध्यान से पढ़िए इस पूरी एक्सरसाइज को एंड अच्छे से। अब देखो, हर चैप्टर के या हर पार्ट के अंतर्गत अगर मैं बात करूं तो मैं लगभग लगभग पंद्रह क्वेश्चंस को करवाता हूं, दस क्वेश्चन तो यहीं पे आपके हो गए एंड आगे के साथ ही साथ मैं आपको बताऊं कि पांच क्वेश्चन आपके हर एक्सरसाइज में ही भी है, तो इसलिए लगभग लगभग पंद्रह क्वेश्चन हो जाते हैं। इसलिए आप लोग बहुत ध्यान से समझिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो आगे हमें पढ़ना है पार्ट्स ऑफ जो हाँ, हमारे पार्ट या टाइप्स ऑफ जो Ratio हैं, उनमें से पहला Ratio आता है मध्यानुपाती। देखो मैं आपको समझाते चल रहा हूं, ठीक है। मध्यानुपाती क्या होता है दोस्तों, ध्यान से समझिएगा। मान लीजिए कोई दो वैल्यू आपको दे दी गई हो, मान लीजिए कोई दो वैल्यू आपको दे दी गई हो, छह और नौ दे दी गई हो, ठीक है, और पूछा जाए कि इसका मध्यानुपाती बताइए। ध्यान से सुनिएगा, बहुत कंफ्यूजन कुछ नहीं है इसमें, बहुत सिंपल सा है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। अब मध्यानुपाती के लिए आपको क्या करना है, मतलब इन दोनों के बीच की कोई वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे छह लिखो और मान लो कि वो जो मध्यानुपाती है वो यक्स है और फिर बाहर क्या लिख दो, नौ लिख दो। क्लियर हो गया। अब ध्यान से सुनो, यही प्रोसेस जो मैं अब समझाने वाला हूं, ये चाहे आपसे मध्यानुपाती पूछा जाएगा, चाहे आपसे द्वितीयानुपाती पूछा जाएगा, चाहे आपसे तृतीयानुपाती पूछा जाएगा, चाहे चतुर्था, प्रोसेस यही करनी है। बिल्कुल ध्यान से समझना कि अगर आपके पास तीन डिजिट्स हैं तो इनको समानुपात में हम कैसे सेट करेंगे। देखो जो दोनों किनारे हैं इन दोनों को ऐसे किनारे किनारे लिख लो, ठीक है। अब बात आती है कि हम क्या करते थे, समानुपात लिखते समय एक डिजिट यहां लिखते थे और फिर एक डिजिट यहां लिखते थे, तो इन दोनों जगहों पे आपको यही सेम डिजिट पुट कर देनी है। बस सिंपल सा कॉन्सेप्ट आप अपने माइंड में रखो कि इन दोनों जगहों पे क्या पुट कर देनी है, यही सेम डिजिट पुट कर देनी है। अब देखो यहाँ पे क्या पढ़े थे आप हम लोग कि बाहर का बाहर गुणा होता है और अंदर का अंदर गुणा होता है। तो यहां से क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, जब मैं अंदर का अंदर से गुणा कराऊंगा तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा एंड छह गुणे नौ, ठीक है, अब देखो नौ छह कितना होता है, चौवन होता है, और ये यक्स स्क्वायर के बराबर आ गया। चूंकि दोस्तों ये क्वेश्चन मैं सेट करा हूं इसलिए हो सकता है इसका वर्गमूल ना निकले, ठीक है, बट आपको इसके लिए परेशान नहीं होना है। आपको सिंपल सा काम करना है कि जो प्रोसेस मैं जो बताया हूं ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे देखते हैं, तो यहां से यक्स की वैल्यू अगर हम निकालेंगे तो हम लिख सकते हैं under root forty five, fifty four, और उसके अलावा एक और अब आप इसकी वैल्यू निकाल सकते हो, वो हो सकता है three under root six. Clear हुआ? तो इस तरह से हम इसका एक और वैल्यू बता सकते हैं। आगे देखते हैं जो हमारा तृतीय अनुपाती होता है। देखो द्वितीय अनुपाती का केस भी कुछ इसी तरह से होता है, क्योंकि वो दूसरे स्थान का अनुपात पूछ रहा होता है तो हमें यहीं रख देना होता है, तो ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। तृतीय अनुपाती क्या होता है? अब जैसे मान लीजिए कि दो वैल्यू दी गई है, ठीक है, मान लीजिए दो वैल्यू दी गई है छह और आ, कह सकते हो कि छह के बाद आपका बारह दे दिया गया है, और आपसे पूछे कि इसका तृतीय अनुपाती बताओ, तो तीसरे स्थान पे हमें यक्स पुट कर देना है। काम वही करना है, बिल्कुल ध्यान से फिर से समझ लो कि छह को एक किनारे और यक्स को एक किनारे, बीच में कौन सेट किए जाएंगे, बीच में सेट किया जाएगा बारह को, तो यहाँ पे बारह, एक बार बारह इसके साथ यानी इसके साथ, और फिर एक बार बारह इसके साथ सेट होगा। क्लियर हुआ? अब यहाँ पे क्या होगा कि बारह का स्क्वायर, भाई बाह्य पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल, तो बारह का स्क्वायर बराबर सिक्स एक्स, ठीक है, बारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ चौवालीस, ठीक है, बटे कितना छह हो जाएगा, तो यक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, छह दूना कितना होता है बारह, कितना बचा यहाँ पे दो बचा चौबीस हो गया, फिर छह चौक को चौबीस, यानी आंसर कितना आ गया चौबीस हो जाएगा। तो यक्स की वैल्यू कितनी हो गई चौबीस हो गई। तो इस तरह से हम तृतीय अनुपाती निकालेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, चतुर्थानुपाती कैसे निकालेंगे। अब इस पोजीशन में क्या होता है कि आपको दो तीन Ratio आपको दिया होगा तभी तो चौथा पूछेगा, तो ये तीन Ratio आपको दिए हैं, आपको चौथा ले लेना है। अब देखो जब मैंने कहा था कि जब आपको सिर्फ और सिर्फ तीन डिजिट्स मिलते थे तो उसमें क्या करते थे आप, इसको एक किनारे, इसको एक किनारे और ये बीच वाले को दोनों के पास कर देते थे। यहाँ पे हमें चार डिजिट मिल रहे हैं, इसलिए किसी को एक किनारे किसी को एक किनारे करने की जरूरत नहीं है, इनको सीधा सीधा ऐसे Ratio में लिख देना है, ठीक है, Proportion लगा करके चौबीस Ratio यक्स करके लिख देना है। अब इनका सिंपल सा जो काम होता है उसको आप कर लेना है। तो आपको क्या करना है, ये हो जाएगा six x is equals to twelve multiply by twenty four, and यहां से यक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी twelve multiply by twenty four divided by six, ठीक है। तो ये छह से काटोगे तो छह दूना बारह और चौबीस दूना कितना हो जाएगा अड़तालीस, ठीक है। I hope आपको क्लियर हुआ होगा, चीजें समझ में आए होंगी, ठीक है। तो हम आगे अपने क्वेश्चंस को देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है छह और चौवन का मध्यानुपाती निकालिए। तो मैंने आपको क्या बताया, ये क्या पूछा है, मध्य का पूछा है। इसका मतलब छह लिखेंगे, मध्य में हम क्या मान लेते हैं यक्स लिखेंगे, एंड यहाँ क्या हो जाएगा हमारा चौवन हो जाएगा। अब हम इसको एक किनारे लिखेंगे, इसको एक किनारे लिखेंगे, ठीक है, और यहाँ पे हम Ratio लगाएंगे यक्स, Proportion लिखेंगे यक्स Ratio चौवन।
बाहर का हम बाहर में गुणा और अंदर का अंदर में गुणा, तो ये हो जाएगा यक्स स्क्वायर बराबर छह गुणे चौवन। देखो एक्स स्क्वायर का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे चीजें हमें, हम इनका अगर फैक्टर कर दें तो ये जोड़े में मिलनी चाहिए, तो अगर फैक्टर करोगे तो ये क्या हो जाएगा, तीन दूना छह, ठीक है, और फिर दो से काटोगे तो सत्ताईस बचेगा, सत्ताईस को लिख सकते हो तीन त्रिक्का नौ तीन सत्ताईस, क्लियर हुआ। तो यहाँ पे देखो जोड़ा किसका मिल रहा है, दो का मिल रहा है, तो अगर यक्स स्क्वायर की वैल्यू इस तरह से आ रही है तो यक्स की वैल्यू क्या आएगी, जिसका जिसका जोड़ा मिल रहा है उसको बाहर कर लो, दो का मिल गया, उसके बाद तीन का तीन के साथ जोड़ा मिल गया हमें, फिर तीन का तीन के साथ जोड़ा मिल गया, तो इस तरह से हमारा आंसर कितना आ गया, तीन दूना छह और छह तीन अट्ठारह, तो यहाँ आंसर हमारा कितना आ गया अट्ठारह, तो इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा अट्ठारह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चार और नौ का मध्यानुपात, तो इसको भी हम क्या करेंगे, चार लिखेंगे, एक्स लिखेंगे, नौ लिखेंगे, क्लियर हुआ। अच्छा अब यहाँ पे क्या करेंगे, चार को मैंने बताया एक किनारे कर लो एंड नौ को भी आपको क्या करना है, एक किनारे कर लेना है। भाई हमें तीन ही डिजिट मिले हैं ना, तो इनके पास फिर हमें यक्स यक्स सेट कर देना है दोनों के पास, ठीक है। अब यहाँ पे देखो x into x and four into nine, तो ये हो जाएगा x square is equals to four into nine और इसकी वैल्यू कितनी होती है, थर्टी सिक्स होती है, तो ये थर्टी सिक्स हो गई। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, x square is equals to thirty six तो हमें मिला है, देन एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास, एक्स की वैल्यू आपके पास हो जाएगी छह। तो इस तरह से चार और नौ का जो मध्यानुपाती होगा उसका आंसर कितना आएगा, छह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना, तो एक बटा बारह और एक बटा पचहत्तर का मध्यानुपाती, बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों। इसका मैं आपको एक सिंपल सा तरीका बताता हूं, बहुत ध्यान से समझना कि आप मध्यानुपाती में काम वही करोगे, एक बटा बारह लिख लो और बीच में क्या कर दो, यक्स लगा दो और फिर एक बटा पचहत्तर लिख दो। अब देखो इसके बटे तो कुछ है नहीं, तो यहाँ पे आप बटे में एक लग, लिख सकते हो क्योंकि इसके मान में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब आगे ध्यान से सुनना, आपको क्या करना है कि इस बारह एक और पचहत्तर का गुणा निकालना है। तो जब आप इन तीनों का गुणा करोगे तो आपके पास मिलेगा बारह गुणे पचहत्तर, और चूंकि एक से गुणा करेंगे तो वैल्यू यही मिलेगी। अब ये जो वैल्यू आई है, बहुत ध्यान से सुनना, ये जो वैल्यू आई है इसी वैल्यू का इसमें भी, इसमें भी और इसमें तीनों में गुणा कराते हैं। एक बटा बारह गुणे क्या हो जाएगा, बारह गुणे पचहत्तर, मैंने क्या बोला कि जो वैल्यू आई है उसी का गुणा करा देंगे, कामा यक्स गुणे बारह गुणे पचहत्तर, फिर कॉमा एक बटा पचहत्तर गुणे बारह गुणे पचहत्तर। क्लियर हुआ? अब यहां से क्या करेंगे, पचहत्तर से पचहत्तर कैंसिल, ठीक है, फिर यहां से बारह से बारह कैंसिल। देखो दूसरा काम भी कर सकते हैं, बारह और पचहत्तर का एलसीएम निकाल सकते हैं, लेकिन अगर आपको टफ लग रहा है एलसीएम निकालना तो आप ये काम सीधा समझो। अब देखो एक का पचहत्तर में गुणा कराओगे तो कितना मिलेगा, पचहत्तर मिलेगा, ठीक है। बाकी बारह गुणे पचहत्तर है ही, तो यहाँ पे यक्स गुणे बारह गुणे पचहत्तर ऐसे ही रहने दो क्योंकि अभी ये फिर कटेंगे। एंड फिर हमें क्या मिल रहा है, यहाँ पे देखो पचहत्तर से पचहत्तर कैंसिल, क्या मिल गया, बारह मिल गया। अब ध्यान देना यहाँ पे आपको क्या करना है, बिल्कुल ध्यान से समझना। अब आपको ये देखना है कि ये संख्याएं किसी से कट रही हैं कि नहीं। तो आप जब तीन से काटोगे तो ये कितना होगी, पच्चीस तिया पचहत्तर, ठीक है। तीन से काटोगे तो यहां भी पच्चीस तिया पचहत्तर, तो पच्चीस और बारह का जब गुणा कराओगे तो आपके पास कितना मिलेगा, आप ध्यान से देखो, बारह दूना बारह पचे कितना होता है साठ, तो जीरो मिल गया, छह बचा, बारह दूना चौबीस और छह कितना हो गया तीस, तो यहाँ पे तीन सौ यक्स एंड फिर हमें क्या मिल जाएगा, तीन से काटेंगे तो हमें चार मिल जाएगा। अब देखो ये किसी से भी किसी एक संख्या से नहीं कटेंगे, फिर इनको हम डिवाइड करेंगे, पच्चीस एक किनारे, चार को एक किनारे, एंड दोनों के पास हम क्या लिखेंगे तीन सौ एक्स, फिर यहाँ पे Proportion तीन सौ एक्स, ठीक है। इस तरह से आप क्वेश्चन को लगा सकते हो। दूसरा तरीका क्या है कि आप शुरू शुरू में ही इनको सॉल्व कर लो, बाद में एक्स की वैल्यू पुट करके इनकी वैल्यू निकाल सकते हो। जैसे शुरू शुरू में अगर सॉल्व करोगे तो वो हो जाएगा पचहत्तर, फिर यहाँ पे यक्स, फिर बारह, ठीक है। तो इस तरह से तीन से काटोगे तो ये हो जाएगा पच्चीस, या पच्चीस और पच्चीस कामा यक्स कामा चार पे भी आप इस वैल्यू को लगा सकते हो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो हम इस पे भी लगा सकते हैं, कैसे लगा सकते हो, तो हम मैं सबसे आसान तरीका ही आपको बता देता हूं कैसे उस पे लगेगा। ध्यान से देखिए, हम यहाँ पे क्या करेंगे, मैंने कहा कि आपके पास एक बटा बारह मिला है और एक बटा पचहत्तर मिला है, तो दोनों को आप गायब कर दो। सिंपल सा काम करना है आपको कि यहाँ पे क्या करना है, इसको बारह और पचहत्तर से दोनों में गुणा करा देना है। तो एक गुणे बारह गुणे पचहत्तर अन एक के बटे बारह रहेगा ही। दूसरी वैल्यू हमारी क्या है, एक बटे पचहत्तर, इसमें भी हमें क्या करना है, बारह गुणे पचहत्तर से गुणा करा देना है। तो पचहत्तर से पचहत्तर वाला कैंसिल, बारह से बारह वाला कैंसिल, क्लियर हुआ। अब बचा क्या हमारे पास, तो आप देखो ध्यान से, हमारे पास बच गया पचहत्तर एंड बारह। अब यहां से काट दो तीन से, तो तीन से काटोगे तो ये पच्चीस हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा चार। अब हम आते हैं सवाल पे, तो पच्चीस और चार का मध्य अनुपाती आपसे पूछा है, तो हम लिख सकते हैं पच्चीस कामा यक्स कामा चार, ठीक है। अब इसको एक साइड में कर दो तो पच्चीस हो जाएगा, Ratio में यक्स, Proportion में यक्स एंड यहाँ पे फिर से चार। अब पच्चीस का चार में गुणा करा दो तो पच्चीस चौको कितना हो गया सौ, और ये हो गया यक्स स्क्वायर। Then यहाँ पे जब डिवाइड करोगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दस आ जाएगी। तो इस तरह से हमारा आंसर यहाँ से आ सकता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, तो अगला हमारा क्या आएगा, एक दशमलव दो और एक दशमलव आठ का तृतीयानुपाती, मतलब तीसरे पोजीशन की चीज पूछ रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है। एक दशमलव दो कामा एक दशमलव आठ लिख लो एंड तृतीयानुपाती मतलब तीसरे पोजीशन की चीज, ठीक है। अब आपको क्या करना है, मैंने आपको बताया जब तीन डिजिट हो तो इनको ऐसे डिवाइड कर दो, तो ये हो जाएगा एक दशमलव दो और ये क्या हो जाएगा यक्स। अब यहाँ पे Ratio में आएगा एक दशमलव आठ, Proportion करोगे एक Ratio एक दशमलव आठ एंड Ratio में यक्स, बाहर का बाहर गुणा यानी एक दशमलव दो गुणे यक्स होगा, ठीक है, बराबर।
एक दशमलव आठ गुणे एक दशमलव आठ, ठीक है। अब यहाँ पे एक काम और भी किया जा सकता है, जैसे मान लो कि ये यक्स है ना, तो यक्स को इधर भेज दो, एक दशमलव आठ को इधर लेते आओ, तो एक बटा सॉरी एक दशमलव दो बटे एक दशमलव आठ बराबर कितना होगा, एक दशमलव आठ बटे यक्स। मैं ये क्यों किया, क्योंकि अगर हम ऊपर दस से गुणा करा दें और नीचे भी कितने से गुणा करा दें, दस से, तो इधर भी हम दस से ऊपर नीचे गुणा करा देते हैं, तो हमें वैल्यू क्या मिलेगी, देखो दस से गुणा कराओगे तो ये दशमलव खत्म, यानी मिलेगा बारह बटे अट्ठारह बराबर कितने के, अट्ठारह बटे दस यक्स। ध्यान देना कितना मिलेगा आपको, दस यक्स मिलेगा। देन छह दूना कितना होगा बारह और छह तिया कितना होगा अट्ठारह। इसी तरह से आप इसको काटोगे तो देखो हमने छह से काटा था, दोनों कट गया था, यहाँ पे हम छह से नहीं काट सकते हैं क्योंकि दस कटेगा ही नहीं छह से, तो दो से काट सकते हैं, तो दोनों में अट्ठारह और दो पच्चे कितना हो गया दस। तो फाइनली हमें कितना मिला, अगर हम देखेंगे कितना मिला हमें, तो हमारे पास मिल गया है दो बटा तीन is equals to nine upon five x, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करा दो फटाफट, तो नौ दूना कितना, सॉरी पांच दूना कितना हो जाएगा दस एक्स और नौ तिया कितना हो गया सत्ताईस। देन एक्स की वैल्यू कितनी हो गई सत्ताईस बटे दस, और इसको जब सॉल्व करोगे तो दो दशमलव सात आएगा, यानी इसका आंसर कितना आ गया दो दशमलव सात। क्लियर हुआ। नेक्स्ट देखते हैं, तो दिया गया है जीरो पॉइंट टू फोर और जीरो पॉइंट सिक्स जीरो का तृतीय अनुपाती बताइए, ठीक है। इसमें भी आपको वही काम करना है, आप zero point two four and zero point six zero, तो यहाँ पे यक्स लिख लो। अब इसको हम लिख सकते हैं जीरो पॉइंट टू फोर, बिल्कुल परेशान नहीं होते हैं इसकी मैथ से, बिल्कुल परेशान नहीं होते हैं, बस जिस तरह से दिया है उस तरह से हम लगाते जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से आपका ये यक्स साइड में आ जाएगा। अब होता क्या है कि इसको हम अनुपात में भी तो लिख सकते हैं, zero point two four divided by zero point six zero is equals to zero point six zero divided by x. मैंने आपसे क्या बताया कि यहाँ पे दशमलव खत्म करना है सौ से गुणा करा दो, यहाँ भी दशमलव खत्म करना है तो कितने से गुणा करा दे, सौ से गुणा करा दें। इसी तरह से ऊपर भी हम सौ से गुणा करा देते हैं और नीचे भी हम किससे गुणा करा देते हैं, सौ से। दशमलव खत्म होके आ जाएगा चौबीस बटा साठ बराबर साठ बटा सौ एक्स, ठीक है। अब देखो छह से काटोगे तो छह चौको चौबीस और छह से काटोगे तो छह दा में साठ, फिर दो से काटोगे तो दो दूना चार और दो पच्चे दस, तो फाइनली कितना मिला दो बटे पांच। इसको हम सॉल्व करते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल, दो से काटोगे दो तीन छह, दो पच्चे दस, तो फाइनली कितना मिला तीन बटे पांच एक्स। तो इसको हम लिख सकते हैं दो बटे पांच बराबर तीन बटे पांच एक्स। क्रॉस मल्टीप्लाई करा दो तो आपको मिल जाएगा यहाँ से पांच दुना दस एक्स बराबर तीन पचे कितना हो जाएगा पंद्रह। फिर यहाँ से यक्स की वैल्यू कितनी हो गई पंद्रह बटा दस और इसका आंसर आ गया एक दशमलव पांच। तो इस तरह से आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चतुर्थानुपाती पूछा है तो मैंने आपको ये भी बताया था कि जब आपसे चतुर्थानुपाती पूछे तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा चौथे भी पोजीशन पे आपको यक्स पुट करना है, बाकी ये सब तो अपने आप सेट हो जाएंगे। तो बारह Ratio तीन Proportion में आठ Ratio यक्स, इसका काम आपको पता है, बाहर का बाहर और अंदर का अंदर गुणा करा दो तो ये हो जाएगा बारह यक्स बराबर तीन गुणे आठ और एक्स की वैल्यू हो जाएगी, ये देखो आठ तीन चौबीस और ये गुणा कर रहा है बारह तो यहाँ भाग करेगा तो चौबीस को जब हम बारह से काटेंगे तो आंसर आ गया दो। इसी तरह से नेक्स्ट देखते हैं, तो यहाँ भी हमसे चतुर्थानुपाती पूछा है तो तीन छह चार दशमलव पांच और फिर किसका पूछा है, हम यहाँ पे यक्स लेते हैं। तो इस क्वेश्चन को आप लोग लगाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है एक बटा दो, एक बटा तीन और तेरह बटा तीन का चतुर्थानुपाती बताइए। तो देखो एक बटा दो, एक बटा तीन, तेरह बटा तीन का चतुर्थानुपाती आप यक्स मान लो। मैंने क्या बताया, इन इन राशियों का एलसीएम लेना होता है। तो देखो तीन, तीन और दो का एलसीएम लोगे ना तो आपके पास छह आएगा, तो तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, फिर यहाँ पे दो बचेगा, फिर दो से करोगे तो तीन दूना कितना आएगा छह, मतलब छह से सब में गुणा करा देना है। तो एक बटा दो गुणे छह कामा एक बटा तीन गुणे छह कामा तेरह बटा तीन गुणे छह एंड सिक्स इंटू एक्स, ठीक है। अब दो से काटोगे तो दो तिया छह, तीन दूना छह, फिर तीन दूना कितना होगा छह। ऊपर देखो तीन का एक में गुणा कराओगे तो तीन मिलेगा, फिर यहाँ पे देखो दो का एक में गुणा कराओगे तो दो मिलेगा, तेरह दूना कितना हो जाएगा छब्बीस हो जाएगा, और यहाँ पे कितना हो गया सिक्स एक्स हो गया। यही आप Ratio में सीधा सीधा लिख दो तो तीन Ratio दो Proportion में छब्बीस Ratio सिक्स एक्स, then ये बाहर का बाहर गुणा और अंदर का अंदर गुणा, तो छह तिया कितना हो जाएगा अट्ठारह एक्स बराबर छब्बीस दूना कितना होता है बावन, तो यहां से एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बावन बटे अट्ठारह। यहां से जब डिवाइड करोगे तो जो अभी आपका आंसर आएगा वो आंसर हो जाएगा अट्ठारह दूना छत्तीस, अट्ठारह तीन चौवन, तो दो बार दो दशमलव समथिंग करके आएगा तो आंसर वही हो जाएगा। या आप बटे में भी निकाल सकते हो, अगर आप काटोगे दो से, ठीक है, तो दो से काटोगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपका छब्बीस एंड फिर यहाँ पे आ जाएगा नौ, तो इस तरह से इसका आंसर ये भी हो सकता है छब्बीस बटा नौ, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सोलह और चालीस का तृतीयानुपाती क्या होता है। तो सोलह चालीस और इसका तृतीय अनुपाती आप यक्स मान लो, तो सोलह एक किनारे, यक्स एक किनारे, बीच में हम क्या पुट करेंगे चालीस, Proportion में फिर चालीस, Proportion सॉरी Ratio में यक्स, यानी बाहर का बाहर और अंदर का अंदर। तो यहाँ पे चालीस गुणे चालीस बराबर किसके हो जाएगा सोलह गुणे यक्स के, और ये हो जाएगा चार चौक को सोलह, उसके बाद दो ज़ीरो बराबर सोलह गुणे यक्स के, तो यक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? सोलह सौ बटा सोलह बराबर यक्स के, यानी यहाँ पे यक्स की वैल्यू आ जाएगी सौ, तो यक्स की वैल्यू कितनी आ गई? सौ, यानी तृतीय अनुपाती क्या हो जाएगा? सौ। नेक्स्ट देखते हैं सिक्स एक्स ट्वेंटी फोर विततानुपाती में है। मैंने कल के वीडियो में ये पढ़ाया था कि वितत अनुपात का कंडीशन क्या होती है कि अगर तीन राशियाँ A ratio B ratio C वितत अनुपात में है then B square is equals to A multiply by C। तो यहाँ से पुट करते हैं, बी की जगह पे क्या है? यक्स है, then x square is equals to six multiply by twenty four. Then अगर हम यक्स की वैल्यू को डिफाइन करेंगे then three multiply by two and multiply by two multiply by, यहाँ से दो दुना चार दुना आठ और आठ तिया कितना होता है? चौबीस, एक जोड़ा इसका, एक जोड़ा इसका एंड फाइनली इनका एक जोड़ा, ठीक है। तो x की वैल्यू कितनी आ गई? तो x की वैल्यू आ जाएगी, जिनका जिनका जोड़ा है वो एक बार लिखे जाएंगे, तो तीन गुणे तीन गुणे दो, तीन गुणे दो गुणे दो, तो दो दुना चार तिया कितना हो गया? बारह, तो x की वैल्यू कितनी आ गई? बारह, तो x का मान हमारा हो जाएगा बारह, ठीक है। तो इस तरह से हमारा आज का दस क्वेश्चन खत्म होता है दोस्तों। मैं अब आपको आगे बढ़ने के पहले, एक्सरसाइज पे जाने के पहले बताना चाहता हूं कि हम नेक्स्ट वीडियो में क्या-क्या चीजों को पढ़ेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चीज पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे सरल अनुपात। सरल अनुपात इन द सेंस जैसे कि आता है कि दस रुपए में बीस टॉफी, तो बीस रुपए में कितनी, तो इस तरह का जो रिलेशन होता है टाइम और वर्क का। जैसे आदमी होते हैं, एक दस आदमी हैं किसी काम को दस दिन में खत्म करते हैं, बीस आदमी उसे कितने दिन में खत्म करेंगे, इस तरह के सवालों को बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं जिनको हम कल से स्टार्ट करेंगे। एंड फिर उसी तरह से मिश्र अनुपात, जिसमें आपका आता है कि एक दस आदमी किसी काम को तीस दिन में आठ घंटे डेली करते हैं, तो इस तरह के जो मिक्स आपके समानुपात होते हैं उनके बारे में भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। अब हम अपनी एक्सरसाइज पे आते हैं, तो बहुत ध्यान से देखिए एक्सरसाइज को और पूरी एक्सरसाइज के स्क्रीनशॉट लीजिए और फिर इस एक्सरसाइज को सॉल्व करके मेरे टेलीग्राम चैनल पे लिंक नीचे आपको मिल जाएगी, वहां पे जाके भेज दीजिए। जिसका पहले आएगा वो विनर होगा। ध्यान रखना पहले आना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, आपका क्वेश्चन भी पूरा का पूरा सही होना चाहिए और एक्सरसाइज पहले आनी भी चाहिए। तो दोनों कंडीशन अगर होगी तभी ये चीजें पॉसिबल हो सकती हैं। तो ये थी आपके सामने एक्सरसाइज, और मैं आपको बताऊं कि हम लोग पढ़ेंगे कल के वीडियो में ये चीजें, और ध्यान रखना कि आपका अगले तीन से चार पार्ट में आपका पूरा का पूरा Proportion और Ratio खत्म हो जाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोज हैं, इनको ध्यान से देखिएगा। तब तक के लिए thank you, thank you so much.